तो दोस्तों बहुत जल्द हमारा निउस्टर भी आने वाला है नेक्स्ट I think 30 तरिक से पहले पहले निउस्टर भी आए जाएगा जिसमें बहुत सारी बहुत कुछ आरे लिए गुड निउस होंगी और गुड निउस जो होती है हमेशा हमारे लिए ही होती है दोस्तों और जा लोगों को बिलकुल बढ़िया चल रहा सिस्टम एड भी आ रही है तो इहा में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है तो बहुत जाएगा दोस्तों और आपकी डाउन लाइन में लोग आपको डिस्टर कर रहे हैं जो बार-बार आपको तंग करते हैं आप फोन करते हैं तो यही कि उसको हमारी मिटिंग में इन्वाइट कीजिए लोगों को पर इस मिटिंग से जोड़िये थि दोस्तों जब तक हम अपने ग्रुप से जुड़े रहते हैं तो हम आ हम और हमारी टीम अक्टिव रहती है क्योंकि यह बिजनस है दोस्तों अनी में टाइम एक्टिव र तो आपको ऐसे लगा कि यार वाक्य में बहुत बड़ी गलती कर दी मैंने तो आप लोग चुप चुप अपने घर पे बैठ जाते हो सारी ना छोड़ देते हो तो दोनु क्योंकि हम लोगों की लोगों की उंगली पे चलने के लिए नहीं आये हैं हम लोगों को अपना खुद का डिसीजन लेना है हमें खुद अपना डिसीजन खुद लेना है हमें खुद देखना है यार मेरी लाइफ में आज तक जो मैंने किया है क्या वो मैंने है है बट हम लोगों को देख कर लोग कर रहे हैं तो ठीक है अगर एड़ आ रही है तो ठीक है जिस दिन एड़ नहीं कि इसलिए दोस्तों अपना डिसीजन खुद वनिए क्योंकि जितने भी लोग काम्याब हुए आज तक वह अपने डिसीजन की वज़द में और हमारा डिसीजन हमें बहुत आगे तक लेके जाएगा दिकते प्रॉब्लम में दोस्तों हर जगा पे आती हैं हर बिजनस में दुन कॉंसेट ऐसा कोई भी दुनिया का बिजनस नहीं है जहां पर कोई प्रॉब्लम से नहीं आती हैं दोस्तों तो इसलिए आप हमेशा प्रॉब्लम स्कों छोड़कर दिकतों को छोड़कर आगे बढ़िए और आगे बढ़ते रहना ही हमारा काम है क्यूंकि हमारी टीम जो है ह क्या हम कर रहे हैं क्या क्योंकि बिजनस दोस्तों अंदर और बाहर दोनों से एक तरह का होने वाला बिजनस है दोस्तों हमें जो हम बोलते हैं वो हमें करना चाहिए और जो हम करते हैं वहीं बोलना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए हम खुद तो सबको बोल रहे हैं कि में मिटिंग में तो खुद हम आनी पा रहे हैं तो यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स है लोगों में लोग अपनी टीम को सो बोलते हैं तो खुद टाइम नहीं दे पाते हैं तो इस देना पड़ेगा क्योंकि दोस्तों यह बिजनस आप से और कुछ नहीं मांगता है सिर्फ सिर्फ टाइम मांगता है क्योंकि 1109 रुपे तो हमने अपनी पर्सनल वरिफिकेशन के लिए दिये हैं कि क्या आप लोग अगर जालाइफ स्टैल के सिस्टम में हैं तो यह उसका एक प्रूब 1109 रुपे से आपने अपनी पर्सनल वरिफिकेशन करवाई है उसके इलावा अ कि हम फ्यूचर से को लिए लग जाती है तो सारा जिन्दगी हम लोग काम करते हैं पचास साल साल की उमर तक उसके बाद क्या होता है तो सिर्फ और सिर्फ हॉस्पिटल की दवाईयों की वैजा से हम लोग जिन्दा रहते हैं जितना भी पैसा हमने अपनी सेविंग में हो हो दोस्तों हम लोग कुछ दिन काम ना भी कर एतो हमारा बिजनसर हम लोग कहीं दो करने गया है तो हमें बार बार जो काम है उसके लिए फो न आए तो ये होता फूचर सकोटी हम अपने टायम को से एंजुआई करें ये होता है फ्यूचर स्कोर्टी ये होता है टाइम फ्रिडम तो यह सब चीज़ें दोस्तों बाहर मार्केट में बिल्कुल भी नहीं है और यहां पे अगर पूछा जाए आपको कितने में मिल रही है यह फ्यूचर स्कोर्टी तो आपको सबका जवाब हो या 300 यूरो का package लिया है चाहे आपने 1000 यूरो का package लिया है उससे आपको future security नहीं मिलने वाली है दोस्त आपको यहाँ पे time freedom future security सिर्फर सिर्फ मिलेगी यहाँ पर अपना जो time हम लोगे यहाँ पर जो हम लोग रोज हर रोज जा lifestyle के बारे में हम आपको बदाते हैं आप सुनते हो यह जो हम time लगा रहे हैं यहाँ पर यह इसकी value हमें इतनी जबर्दस तरीके से मिलने वाली है तो उसका जब आएगा time तो हम लोग याद करेंगे कि यार मैंने एक साल डेट साल करनी पड़ती ही तो क्या था फर्क बढ़ता था इसलिए दोस्तों फर्क कुछ नहीं पढ़ने वाला है आप लोग दिल खोल के काम कीजिए अपना जो time है ज्यादा से ज्यादा जा lifestyle में दीजिए क्योंकि यहाँ पर आने वाले time में आपको बहुत सारे leaders की जूरत बढ़ने वाली है और काम क्योंकि यहाँ पर जो leaders है उनकी बहुत ज्यादा leaders की value बहुत ज्यादा होगी दोस्तों आने वाले time में क्योंकि जो हमारी टीम में है हमारी टीमों में इतने educated लोग होने चाहिए कि अपनी टीम को खुद handle कर सके अपने जो सवाल है लोगों के खुद दे सके उनको क्योंकि अभी तो शुरुआद है हम लोग जहां भी जाते हैं किसी webinar में किसी meeting में जाते हैं तो हमें वहाँ पर कुषिश करें इतनी सी सर्च तो कर लें इतना तो विश्वास बना लें कि हमारे सवाल खातों हो जाओ और हम लोग काम करें सिर्फ और सर्फ काम पर ध्यान दें शिर्फ अपने टीम पर ध्यान दें तो कि जतने भी लोग इस meeting में है 99% सब को सब कुछ पता है सब को सब के से उसको पर्मोट नहीं कर पा रहे हैं अपनी टीम तक का 101 परसंट नहीं पहुंच पा रहे हैं बट कोई भी इतना ज्यादा देप तक नहीं पहुंच पाता है लेकिन हमारी कोशिश तो हमेशा यही रहनी चाहिए कि हमारी टीम में जितने भी लोग हैं उनके जो भी सवाल है जो भी कॉश्चन है वो आप तक रहें क्योंकि जब आपके सवाल आपकी टीम के आप खुद सवाल उसको हल करते हो खुद उसकी हल्प करते हो इससे आपकी जानकारी भी बढ़ती है दोस्तों और आपको पता होना चाहिए जानकारी जो एजूकेशन है जितनी आप बाटों के लोगों को जितनी जानकरी दोगे उतने ही आप परफेक्ट बनोगे और परफेक्ट बने का सबसे असान तरीका है आप लोगों की solution का हल कीजिए कोई problem है उसका solution कीजिए आपकी खुद की जो खुद की है education खुद बाखुद बढ़ जाएगी दोस्तों कि कोई भी कहां से सीखा आपको पता है इसी मीटिंगों में सीखा है हर बंदे ने हर लीडर ने ही मीटिंगों में ही सिखा और आज मौका है बहुत बड़ा दोस्तों कि अगर आप एक उची लेबल पे पहुंचे तो वह तो बहुत टौक पे पहुंगे उस टाइम पे तो हम लोग बहुत लखी है इतने अच्छे अच्छे लीटर को सुनने का मौका मिल रहा है उनकी मीटिंग को करने का मौका मिला है तो हम लोगों को बहुत जल्द यहां से कुछ निकुछ सिख लेना चाहिए अपने छो टीस्टी मिटिंग करना चाहिए अपने साहते लेवल तक महुँचना चाहिए। और। अगर आज आपकी टीम पांच सो किया तो sergeant तो दिनों में आपकी टीम 20,000 से प्लस हो जाएगी क्योंकि कोशिच जब तक हम नहीं करेंगे अपनी टीम को हैंडल करने की तब तक हम कुछ भी नहीं कर पाएंगी क्योंकि मिटिंग सिर्फ सुनने के लिए नहीं होती है दोस्तों जो मिटिंग में हम लोग आते हैं वो में अच्छा लगता है वो उसको फॉर्वड करना हमारा फर्जा दोस्तों कि इतने सारे लोग हैं जो आपकी टीम में तेजी से बढ़ रहे हैं उनको आप अकेला हैंडल नहीं कर पाऊगे इसलिए जो भी आप यहां से सीखते हो जो भी आपको अच्छा लगता है जो भी आ अनुमान नहीं लगा जा सकता है इसका कोई अनुमान लगा नहीं पाया कोई आज तक कि इतने बड़े बड़े लोग है इतने बड़े अरब पती करोड़ पती हैं जो दिनों में करोड़ रुपे कमाते हैं वो भी इसका अनुमान नहीं लगा पाई है कि इसकी वर्थ कितनी है इसका मतलब इसकी वर्थ दोस्तों कोई नहीं नहीं कोई कैपिंग नहीं रखी है आप सोचके देखो कि बाहर जो बिजनेस चल रहे हैं 30 साल 40 साल से वहां पे हर जगा पे कैपिंग है वहां पे लिमट है बट जा लाइफस्टाइल में कोई कोई कैपिंग कहीं भी नहीं है इसका मतलब यह है कि आने वाले कुछ महीनों या एक आने वाले साल में जा लाइफस्टाइल दुनिया की नंबर वन कंपनी बन जाएगी दोस्तों